हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सब लोगों का एग्जाम सेतु चैनल में। आज के सेशन में देखो जानो संविधान सीरीज में हम लोग आर्टिकल नंबर सेवन पे पहुंच चुके हैं। हम सिटीजनशिप को डिस्कस कर रहे थे। आर्टिकल 5 टू 11 पार्ट 2 के अंदर सिटीजनशिप आएगी, जिसके अंदर आर्टिकल 5 टू 10 ये बताया हुआ है कि 1950 से पहले वाले लोगों को, 26 जनवरी 1950 तक के लोगों को किस तरीके से नागरिकता यानी कि सिटीजनशिप मिलेगी, उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे थे। हमने आर्टिकल 5 और 6 पढ़ लिया था, प्लीज़ जिसने नहीं देखा पहले वो देखें, उसके बाद आर्टिकल 7, ताकि आपका एक सीरीज बनी रहे। आर्टिकल 7 को देखिए हम लोग समझते हैं आर्टिकल 7 क्या कहता है। यहाँ पे मैंने उस शब्दों की यूज किया हुआ है जो बेयर एक्ट में लिखे हुए हैं। ये शब्द थोड़े से टेक्निकल हैं, जिसकी वजह से मैं आपको सिंप्लीफाई करके यहाँ पे बता रही हूँ। हमने देखिए क्या देखा था कि आर्टिकल 5 क्या बताता है, जो लोग भारत में पैदा हुए हैं यानी जिनका डोमिसाइल इंडिया का है, उन्हें कैसे नागरिकता सिटीजनशिप मिलेगी। आर्टिकल 6 ये बताता है जो 6 जुलाई 1948 से पहले, सॉरी 19 जुलाई 1948 से पहले या 19 जुलाई 1948 के बाद पाकिस्तान से भारत आए हैं, उन लोगों को सिटीजनशिप कैसे मिलेगी। आर्टिकल 7 ये बात करता है यदि कोई पर्सन इंडिया के अंदर था, इंडिया से वो पाकिस्तान चला गया, 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद अगर वो पाकिस्तान चला जाता है, ठीक है, और पाकिस्तान से वापस भारत आ जाता है 26 जनवरी उन्नीस सौ सैंता-, उन्नीस सौ पचास से पहले, 26 जनवरी 1950 से पहले अगर वो भारत में वापस आ जाता है तो ऐसे इंसान को भारत की नागरिकता कैसे मिलेगी, इसका जिक्र आर्टिकल 7 में है। एक कोई पर्सन है जो भारत में पैदा हुआ है, वो 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाकिस्तान चला जाता है और बाद में फिर से इंडिया आ जाता है, रिटर्न हो जाता है, फिर से इंडिया के अंदर वापस आ जाता है 26 जनवरी 1950 से पहले, उसको नागरिकता कैसे मिलेगी? बहुत ही साधारण है। मान लीजिए 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ये कोई ए पर्सन है और ये पर्सन 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, मैं मान के चलती हूँ 5 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान चला जाता है, भारत से वहां रहने लग जाता है। अब किसी वजह से वो मान लीजिए 24 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को वो फिर से भारत के अंदर आ जाता है, वो फिर से भारत के अंदर आ जाता है, भारत के अंदर रहने लग जाता है, ठीक है। अब वो चाहता है कि मुझे भारत की नागरिकता चाहिए, मुझे भारत की सिटीजनशिप चाहिए, तो उसको क्या करना पड़ेगा, उसको इंडिया के अंदर लगातार 6 महीने तक रहना पड़ेगा, लगातार 6 महीने तक भारत के अंदर रहना पड़ेगा।
छह महीने के बाद कब हो जाएंगे छह महीने? जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, यानी कि 24 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को वो अपना रजिस्ट्रेशन कराएगा भारत के अंदर, भारत के डिप्लोमेसी के अंदर, भारत के ऑफिस के अंदर, होम अफेयर के अंदर अपना रजिस्ट्रेशन कराएगा गृह मंत्रालय में कि मुझे भारत की नागरिकता चाहिए। वो देखेंगे क्या ये लगातार छः महीने तक भारत में रहा है, जिस दिन ने आपने एप्लीकेशन लगाई है उससे पहले लगातार छः महीने आपको भारत में रहना पड़ेगा। अगर आप लगातार छः महीने भारत में रहे हैं तो आपको भारत की नागरिकता मिल जाएगी, चाहे आप पाकिस्तान से आए हों या ना आए हों। तो ये तरीका है आर्टिकल सेवन जो नागरिकता लेने की बात करता है उन लोगों की जो व्यक्ति पाकिस्तान चले गए थे एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, लेकिन फिर से पाकिस्तान से इंडिया के अंदर लौट आए हैं छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से पहले। ठीक है, तो यही बातें लिखी हुई है इसके अंदर आर्टिकल सेवन में, जो टेक्निकल लैंग्वेज में आप देख रहे हो। ये कहता है कि आर्टिकल पांच और छह कुछ ऐसे लोगों को नागरिकता देता है जिनका भारत में डोमिसाइल था, और आर्टिकल छह कहता है जो पाकिस्तान से भारत में आए हैं उन लोगों को नागरिकता देता है। लेकिन आर्टिकल सात ऐसे लोगों को नागरिकता देता है जो ऐसे क्षेत्र में चले गए थे एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो पाकिस्तान का हिस्सा बन गया था, लेकिन फिर से भारत के अंदर लौट आए हैं, तो उन लोगों को नागरिकता मिलेगी छह महीने लगातार भारत के अंदर रहने पे। कैसे, वो मैंने अभी आपको समझाया। यहाँ साधारण भाषा में आप समझ सकते हो, मैंने उसी एक्ट को सिंप्लीफाई करके यहाँ लिखा हुआ है कि यदि कोई पर्सन एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाकिस्तान चला जाता है लेकिन फिर से भारत आ जाता है तो उसको इंडियन सिटीजनशिप कैसे मिलेगी? जिस दिन वो रजिस्ट्रेशन करा रहा है उसके छः महीने पहले वो लगातार अगर भारत में रह रहा है तो उसको भारत की नागरिकता मिल जाएगी। साधारण शब्दों में मैंने आपको समझा दिया है। अब हम आर्टिकल नंबर एट की बात करते हैं। आर्टिकल एट क्या कहता है? यहाँ पे आप इस स्लाइड में आप बेयर एक्ट की भाषा समझ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, ठीक है, थोड़ी सी टेक्निकल है तो मैंने अपनी भाषा में अपने इसको साधारण करके आप लोगों को समझाने की कोशिश की है। आर्टिकल एट किन लोगों को नागरिकता देने की बात करता है? देखो, ऐसे व्यक्ति जो 26 जनवरी 1950 से पहले भारत के अंदर पैदा हुए थे लेकिन किसी दूसरे देश में रह रहे हैं, मान लो पाकिस्तान में, मान लो यूएसए के अंदर, मान लो ब्रिटेन के अंदर, किसी भी दूसरे देश के मूल निवासी हैं, रिजाइडिंग आउटसाइड इंडिया, लेकिन वो चाहते हैं कि हम लोगों को भारत की नागरिकता चाहिए, तो ऐसी नागरिकता आर्टिकल आठ उन्हें देगा। ऐसे कोई भी व्यक्ति जिनका जन्म भारत में हुआ है या जिनके पेरेंट्स का जन्म भारत में हुआ है या जिनके दादा दादी का जन्म भारत में हुआ है और वो व्यक्ति भारत से बाहर रह रहा है, रिजाइडिंग आउटसाइड इंडिया, तो ऐसे एनआरआईज को, ऐसे नॉन रेजिडेंट इंडियंस को किस तरीके से भारत की नागरिकता मिलेगी, वो आर्टिकल एट में लिखा हुआ है। देखिए, सबसे पहले तो ये जरूरी है कि वो व्यक्ति या तो खुद या उसके पेरेंट्स यानी कि उसके मम्मी पापा या उसके दादा दादी, तीनों में से कोई भी, तीनों में से कोई भी अविभाजित अनडिवाइडेड इंडिया के अंदर पैदा हुआ है, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले वो पैदा हुआ है। अनडिवाइडेड इंडिया तो तभी है जब उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले के भारत की बात कर रहे हैं। तीनों में से कोई भी अगर भारत में पैदा हुआ है और फिर वो व्यक्ति जो नागरिकता चाहता है वो किसी दूसरे देश में जाके रहने लगा, ठीक है, तो क्या करना होगा उसे? मान लीजिए वो अमेरिका के अंदर जाके रहने लगा। अब अमेरिका के अंदर भारत का एक दूतावास बना होगा, भारत की एक एम्बेसी बनी होगी। उस एम्बेसी के अंदर, उस एम्बेसी के अंदर भारत के काउंसलर होंगे, ठीक है, भारत के काउंसलर भारत के राजदूत होंगे, ठीक है, जो लोग नागरिकता से डील करते हैं ऐसे काउंसलर होंगे। वो व्यक्ति अगर अमेरिका में जो भारत का दूतावास है, भारत की एम्बेसी है, वहां पे जाके इंडियन डिप्लोमेट या इंडियन काउंसलर के पास खुद को रजिस्टर करवा दे कि मैं भारत का नागरिक बनना चाहता हूं, भारत का नागरिक बनना चाहता हूं, मुझे भारत की नागरिकता चाहिए। वो उसके सारे पेपर्स वगैरह देख के, ये देख के कि क्या उसके पेरेंट्स भारत में पैदा हुए हैं, भारत में अगर उसके पेरेंट्स पैदा नहीं हुए हैं तो क्या उसके दादा दादी भारत में पैदा हुए हैं, ऐसे व्यक्ति के सारे कागजात देख के उसको भारत की नागरिकता दे दी जाती है। वो इंडिया नहीं आया है, कोई दिक्कत नहीं है, उसे अपने ही देश में जो भारत का दूतावास बना हुआ है वहां पे जाके काउंसलर के पास रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। यही बात लिखी हुई है यहाँ पे कि ऐसा कोई व्यक्ति जिसके माता-पिता या वो खुद या दादा-दादी भारत में पैदा हुए हैं, लेकिन अब वह व्यक्ति भारत के बाहर रह रहा है, तो उसे क्या करना पड़ेगा? अपने देश के स्थायी भारतीय राजनयिक यानी कि भारतीय दूतावास, जिस भी देश में वो रह रहा है वहां पे भारतीय दूतावास मिलेगा, वहां पे भारत का काउंसलर मिलेगा, उसके पास खुद का भारत के नागरिक की तरह रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और उसको भारत की नागरिकता मिल जाएगी। हमने आर्टिकल सात और आर्टिकल आठ पढ़े, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को समझ आए हैं आर्टिकल सात में क्या है और आर्टिकल आठ में क्या है। ठीक है, आप यहाँ पे इसको समझ सकते हैं। अब आपको ये सभी बातें समझ आ जाएंगी कि किस तरीके से टेक्निकल लैंग्वेज कॉन्स्टिट्यूशन बता रही है कि जो लोग भारत से बाहर रह रहे हैं उनको नागरिकता कैसे मिलेगी। Thank you so much.